लोकडाउन के उल्लंगन पर पुलिस ने काटे चलान सापताहिक लोकडाउन के दौरान नियम तोड़ने वाले लोगों पर शामली पुलिस ने सकती दिखाई दरजनों लोगों के चलान कर जुर्माना वसूला गया सापताहिक लॉकडाउन के दौरान कुछ, लोग मियमों का पालन नहीं कर रहे हैं ऐसे लोगों पर कारवाई के लिए रविवार को पुलिस सक्त हो गई एसपी बिनीद जायसवाल के निर्देश पर चौसाना चोकी इंचाज रविंद्र कुमार ने अपनी टीम के साथ शामली सहारन कुर सीमा पर चेकिंग अभियान चलाया वह साथ ही चौसाना बजार वह आदी स्थानों पर भी पुलिस ने कारवाई की पुलिस ने बिना फेस मास्क लगाए घूम रहे दरजनों लोगों के चलान किये तथा मौके पर जुर्माना बसूलते हुए उन्हीं नियमों का पालन करने की सक्त हिदायत भी गई वहीं पुलिस ने बेबजा सडकों पर घूम रहे लोगों से पूछताज भी की पुलिस ने यातायात नियमों का पालन न करने पर दरजनों वहन चालकों के चलान भी किये पुलिस के अभियान से नियम तोडने वाले लोगों में हर कंप मचा रहा केवल जरूरी कार्यवाले वहनों को जाने की अनुमती दी गई है चौकी इंचाज रविंद्र कुमार ने कहा है कि सरकार द्वारा सप्ताह में दो दिन लोगडाउन के दौरान बेवजा घूमने वालों पर लोगडाउन का उलंधन करने वालों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी